Hey guys, स्वागत है तुम सबका One Piece के एक और नए वीडियो में। और आज से मैं dressrosa arc को एक्सप्लेन करने वाली हूँ और जो कि मेरा one of the favourite arcs में से एक है। और अब तक तुमने जितने भी आर्क्स देखे होंगे ना, वो सब इसके आगे कुछ भी नहीं है, सच में कुछ भी नहीं है। ये मान लो कि टाइम स्किप के बाद हर One Piece फैन जिस आर्क का अब तक इंतजार कर रहा था ना, ये वही है। और इस आर्क के एंड तक तुम पूरी तरह सेटिस्फाइड हो जाओगे। तो बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। एपिसोड की स्टार्टिंग होती है और हमें दिखाया जाता है कि डोफ्लामिंगो के वॉरलॉर्ड की पोजीशन से रिजाइन वाली न्यूज़ को सुनकर लोग हैरान हो जाते हैं और न्यू वर्ल्ड में ये खबर आग की तरह फैल रही होती है। फिर हमें ज्वेलरी बॉनी को दिखाया जाता है जो कि ये न्यूज़ पढ़ रही होती है और फिर हमें जीम में क्रोकोडाइल हॉकिंस को दिखाया जाता है और वो सब भी इस न्यूज़ को पढ़ रहे होते हैं। और किड कहता है कि स्ट्रॉ हैट लूफी और ट्रफलगर लॉ ने भी हमारी तरह अलायंस कर लिया और कहता है कि मैं हैरान हूँ कि आखिर उनका निशाना क्या है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें डोफ्लामिंगो को दिखाया जाता है जहाँ पर उसे लॉ का कॉल आता है और वो उससे कहता है कि मैंने रिजाइन कर दिया है, खुश। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें थाउजेंड सनी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर लूफी कॉल पर डोफ्लामिंगो से कहता है कि मैं स्ट्रॉ हैट लूफी बोल रहा हूँ जो किंग ऑफ the pirate बनने वाला है, जिसे सुनकर उसॉप पीछे से लूफी को एक लगाता है और उससे कहता है कि तुम हर बार यही करते हो। जिस पर डोफ्लामिंगो लूफी से कहता है कि तुम स्ट्रॉ हैट लूफी हो ना, तो मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ ऐसा है जो तुम्हें पसंद आएगा और जो तुम्हें बहुत प्यारा होगा। जिस पर लूफी कहता है कि क्या कहा, ऐसा जो मुझे बहुत पसंद आएगा, और जिसे सुनकर वहाँ के सारे लोग हैरान हो जाते हैं। और जिस पर लूफी बहुत ज्यादा दिमाग लगाने के बाद कहता है कि कहीं वो बहुत सारा खाना तो नहीं। और फिर लॉ लूफी से फोन ले लेता है और डोफ्लामिंगो से कहता है कि तुमने वॉरलॉर्ड की पोजीशन से रिजाइन कर दिया है और हम सीजर को तुम्हारे हवाले करने आ रहे हैं जैसा कि हमारी डील हुई थी। जिस पर डोफ्लामिंगो कहता है कि हाँ, पर मैं सीजर से बात करना चाहता हूँ ये कंफर्म करने के लिए कि वो सही सलामत है। और फिर लॉ सीजर की तरफ फोन करता है और सीजर रोता हुआ कहता है कि जोकर मुझे माफ कर दो, मेरी वजह से तुम्हें वॉरलॉर्ड की पोजीशन से रिजाइन करना पड़ा। फिर लॉ डोफ्लामिंगो से कहता है कि अब से 8 घंटे बाद हमसे ग्रीन बिट पर मिलो, हम सीजर को वहाँ पर तुम्हारे लिए छोड़ देंगे, तुम आना और उसे ले जाना और फिर ये सब खत्म हो जाएगा। और इतना कहने के बाद वो फोन रख देता है। फिर सांजी लॉ से कहता है कि हम dressrosa के ग्रीन बिट पर जा रहे हैं, तो तुम्हें नहीं लगता कि डोफ्लामिंगो वहाँ अपनी पूरी फौज लेकर आएगा और अगर उसने ऐसा किया तो हम सबके लिए बुरा होगा। जिस पर लॉ उससे कहता है कि नहीं, पर अगर उसने ऐसा किया तो ये हमारे लिए और अच्छा होगा। जिस पर उसॉप उससे कहता है कि तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि जितने ज्यादा लोग उसके साथ आएंगे फैक्ट्री में उतनी ही कम सिक्योरिटी होगी। जिस पर लॉ उससे कहता है कि हाँ, तुमने सही कहा। और फिर कीनेमोन और मोमो लॉ से कहते हैं कि क्या हम dressrosa नहीं जा रहे हैं। जिस पर लॉ उससे कहता है कि हम dressrosa होते हुए ग्रीन बिट पर जाएंगे। जिस पर वो दोनों कहते हैं तो फिर ठीक है।
फिर हमें कुछ देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वो सब लोग खाना खा रहे होते हैं, जहाँ पर कीनेमोन जो नाम के आइलैंड का जिक्र करता है, जिसे सुनकर लॉ कहता है कि जो वहाँ तो हम सबको भी जाना है क्योंकि मेरा पूरा क्रू वहाँ मेरा इंतजार कर रहा है। जिस पर कीनेमोन और मोमो कहते हैं कि क्या इत्तेफाक है, हम सब भी वहीं जाने वाले हैं। फिर कीनेमोन सबको बताता है कि कैसे वो और दो और समुराई मोमो के साथ वानो से निकले जो कि जो आइलैंड पर पहुंचे और फिर वहां से वो dressrosa गए और जहां पर डोफ्लामिंगो के आदमी मोमो के पीछे पड़ जाते हैं और वो उनसे बचने के लिए एक शिप पर जाकर छुप जाता है और वो शिप असल में पंक हैजर्ड के लिए जा रही थी। और फिर कैसे वो लोग लूफी से मिले। फिर कीनेमोन रोते हुए कहता है कि मुझे कांजीरो को बचाना ही होगा जो कि dressrosa में कैद है, जिस पर लूफी कहता है कि हम तुम्हारी मदद जरूर करेंगे। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें डोफ्लामिंगो के पैलेस का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर डोफ्लामिंगो आता है और वो कहता है कि आखिरकार इंतजार खत्म हुआ। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें नेवी के हेडक्वार्टर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर नेवी का एक ऑफिसर सबको वॉरलॉर्ड्स के बारे में बता रहा होता है। और जैसा कि तुम सबको पता है कि नेवी में 7 वॉरलॉर्ड्स होते हैं पर अभी सिर्फ 6 ही हैं, और जो कि Mihawk, Doflamingo, Boa Hancock, Bartholomew Kuma, Trafalgar Law और कैप्टन पगी हैं। फिर वो कहता है कि हमें नहीं पता क्यों पर डोफ्लामिंगो ने रिजाइन कर दिया और लॉ पर इन्वेस्टिगेशन चल रही है। फिर वो कहता है कि पर डोफ्लामिंगो के रिजाइन करने से सिचुएशन पूरी तरीके से चेंज हो गई है और जो कि बहुत चिंता वाली बात है, और अगर हमने अभी कुछ नहीं किया तो नेवी और 4 एम्परर्स के बीच में पावर का बैलेंस बिगड़ जाएगा और जो कि बहुत चिंता वाली बात है। और जिस पर फ्लीट एडमिरल अकाइनो कहता है कि परेशान मत हो, सब कुछ मेरे कंट्रोल में है। फिर वो कहता है कि मैं लॉ और स्ट्रॉ हैट को अपनी निगरानी में कोई भी मनमानी करने नहीं दूंगा और कहता है कि मेरे पास स्मोकर का कॉल आया था और उसने मुझे सारी रिपोर्ट दी और मैंने फूजीतोरा को वहां पर भेज दिया है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें डोफ्लामिंगो के पैलेस के बाहर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर लोगों की भीड़ लगी हुई होती है और वो सब सवाल कर रहे होते हैं कि आखिर उनके किंग ने वॉरलॉर्ड की पोजीशन से रिजाइन क्यों किया। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें पैलेस के अंदर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर बेबी फाइव ट्रफल नाम के आदमी को ढूंढ रही होती है और फिर वो वहाँ पर आ जाता है और बेबी फाइव से कहता है कि डोफी कहाँ है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें डोफ्लामिंगो को दिखाया जाता है जो अपने 4 सबसे भरोसेमंद साथियों से बात कर रहा होता है और जिनमें से एक होता है डियामांटे, जिससे डोफी कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया, तुम्हारी वजह से कोलोसियम आज भी पहले की तरह फुल है। फिर वो कहता है इसीलिए मैं ये जिम्मेदारी तुम्हें सौंप रहा हूँ। फिर वहाँ ट्रैफल आता है और वो डोफी को एक बॉक्स देता है और जिसे पकड़कर डोफी कहता है कि स्ट्रॉ हैट को ये जरूर चाहिए होगा और फिर वो उस बॉक्स को डियामांटे को देते हुए कहता है कि मैं ये तुम्हें सौंप रहा हूँ। और फिर हमें दिखाया जाता है कि उस बॉक्स में एक डेविल फ्रूट होता है और वो फ्रूट है फ्लेम फ्लेम डेविल फ्रूट, यानी कि फ्लेयर फ्लेयर नोमी, जो कि एस का डेविल फ्रूट है। और डोफ्लामिंगो कहता है कि स्ट्रॉ हैट लूफी इसके लिए यहाँ जरूर आएगा, आखिरकार ये उसके भाई का डेविल फ्रूट है।
और वो इसे किसी और के हाथ लगने नहीं देगा। और फिर वो हंसने लगता है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें थाउजेंड सनी का सीन दिखाया जाता है जो कि dressrosa तक पहुंच चुकी है और जिसे देखकर लूफी कहता है कि dressrosa हम आ रहे हैं और कीनेमोन और मोमो कहते हैं कि कांजीरो हम आ रहे हैं और एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है।